हम अंतरिक्ष की तरफ देखकर हमेशा यही सोचते हैं कि अंतरिक्षी हमारे लिए सबसे बड़ा रहसे है जबकि हमारे प्रिथवी पे ही मौझूद समुदर के बारे में हम कुछ भी नहीं जानते हैं एक वग्यानिक दावे में ये कह गया था कि इंसान समुदर को अब तक केवल 5 प्रतिशत ही जान पाया है लेकिन समुदर को जानने के इंसानी पहल लगातार जा रही है और इसी के दोरान काफे बार स्कूबा डाइवर्स को ऐसा कुछ मिलता है जो कि उन्हें चौंका देता है अज हम बात करेंगे ऐसे ही दस शौकिंग डिस्कवरीज की नमबर टेन शिपरेक ऑफ सैन होजे नविंबर 2015 ये वो साल था जब अर्टिफिशल सबमरीन 6000 को समुदर में डुबा हुआ एक शिप मिला ये शिप था सैन होजे का सैन होजे को खोया हुआ मान लिया गया था सैन लिये क्योंकि ये अपने समय का सबसे बेतरीन शिप था जो कि अमेरिका से लड़ाई में कैरेबियन सागर में डूब गया था 1708 में जब ये डूबा तब इसमें लगभग 20 पिलियन डॉलर का खाजाना रखा हुआ था यही कारण था कि इस शिप को ढूणने के लिए इतनी मेहनत की गई हलंकी सभी लोग इस शिप को भूल चुके थे तब कोलिंबिया के हिस्टोरियन और ओथर गाब्रियल गार्सिया ने इसके बारे में लिखा और सभी को इसके बारे में पता चला अजी हुए स्पेन और ब्रिटिन तीनों के बीच ये शिप विवाद की वज़ा बना हुआ है अट्लांटिस के बारे में हम सभी जानते हैं ये एक मिथिकल आइलेंड है जिसके बारे में माना जाता है कि ये समुद्र में डूब गया था लेकिन हम ये नहीं जानते कि ये रियल में एक्जिस्ट करता भी है या नहीं लेकिन एक शहर है जो कि आज से हजार साल पहले डूब गया था और एक्जिस्ट भी करता है इस शहर का नाम है थोनिस हेरेकलियन साल 2000 में कुछ एक स्कूबा डाइवर्स ने समुद्र में रैंडम तरीके से ढूणने की कोशश की और उन्हें ये मिला बात में बड़ी-बड़ी मशीनों के साथ इस शहर को तलाशा गया हलंकि अभी इसे पूरी तरह से एक्स्प्लोर नहीं किया जा सका है ये उमीद की जा रही है कि आने वाले समय में ये किया जा सकेगा ये शहर Egyptian कल्चर पर बेज़्ड है युनाइटिट किंग्डम में जब दो डाइवर्स समुद्र में उतरे तब उन्हें अंदाजा भी नहीं था कि उन्हें आगे क्या मिलने वाला है समुद्र में गहराई में जाने के बाद उनका सामना हुआ आज तक की सबसे ज्यादा बड़ी जेलिफिश से ये जेलिफिश लगभग एक मीटर लंबी थी और अंदाजा लगाया जा रहा है कि ये तकरीबन 35 किलोग्राम की थी डान आबट और लिजी डेली नाम के दोस्कूबा डाइवर्स वाइट शाक के कुछ अच्छे स्नाप्स लेने पानी में उतरे थे लेकिन उनके हाथ जो लगा उसे देखकर वो पूरी तरह से हैरान रह गए जब लिजी डेली ने पहली बार जेले फिश को देखा तब वो डर गई लेकिन डरने जैसा कुछ था नहीं क्योंकि ये जेले फिश बहुत ज्यादा हमबल होती है ये बिलकुल भी खतरनाक नहीं होती ये क्या जेलिफिश के किसी भी प्रजाती को आज तक किसी पे हमला करते वे नहीं देखा गया है हम ये तो जानते हैं कि नदियों को मिला कर समुद्र का निर्मान होता है लेकिन क्या समुद्र के अंदर भी एक नदी हो सकती है डाइवुस हमेशा इस बात के लिए तयार रहते हैं कि वो समुद्र में किसी वी वक्त कुछ भी यूनीक ढूंड सकते हैं पिनिंसिला में मिली ये नदी इसी बात का एक्जाम्पल है वैसे अब आप सूच रहोंगे कि आखर समुद्र के अंदर नदी कैसे हो सकती है दोस्तों जब एक ही जगा पे दो तरह की डेंसिटी के पानी होते हैं तब वो लेयर्स बना लेते हैं जहां पर भी अंडर वाटर रिवर होती है वह ऐसा ही होता है पिनिंसिला में मिली ये नदी हाइड्रोजन सिलफाइड की बनी है और इसके उपर मौझूद ये पानी फ्रेश वाटर है इस नदी में मौझूद हाइड्रोजन सिलफाइड इसे एक शांदार लुक देता है जिसे इंटरनेट पे काफी लोगों ने पसंद किया है वसे आपको बताते चलें कि रिवर में कुछ केव्स भी हैं जो कि इसे काफी मिस्टीरियस वाइब्स देती है समुदर के अंदर डूबी हुई चीज़ें भी हमारे अतिहास का एक जरूरी आस्पेक्ट होती है इसे का एक्जाम्पल है यूएस का ये फाइट अप्लेन ये प्लेन तब डूबा था जब यूएस ने जपाइन के नेवल पोर्ट पर जाकर हमला किया था ये जिस जगा पे मिलाया उस जगा का नाम है माइक्रोनेश्या विश्यू अधिके दोरान लगबग 230 एरक्राफ्ट अलग-अलग समय पर डूबे जिन में से 200 से अधिक जपाइन गहीं थे इस फाक्ट से आप अमेरिका की ताकत का अंदाजा लगा सकते हैं इस दोरान अमेरिका के भी 30 एरक्राफ्ट गिराए गए हलंकि इस शिप से भी ज्यादा इंट्रस्टिंग है वो तरीका जिसके जरीय स्कूबा डाइवर्स ने इस एरक्राफ्ट को ढूंडा था जब उन्होंने इस एरक्राफ्ट को ढूंडने की ठानी तब उन्होंने अलग-अलग जगा ढूंडा उन्हें एरक्राफ्ट नहीं मिला उसके बाद उन्होंने एक ऐसे व्यक्ति की मदद ली जिसने एरक्राफ्ट को डूबते हुए अपनी आँखों से देखा था हम हमेशा यह सुनते आए हैं कि समुद्र के अंदर बहुत सारा खजाना चुपा हुआ है लेकिन एक खजाना है कहा इस बाद का जबाब तो जवीका फेर ही दे सकते हैं ये और उनकी टीम इसरेल के तटके पर स्कूवा डाइविंग कर रहे थे तब हे उन्हें 2000 गोल्ड कॉइंस मिले हैरानी की बाद यही कि जिस जगा जवीका को ये कॉइंस मिले वहां वो पहले भी डाइविंग कर चुके थे डाइविंग के वक्त उन्हें को चमकता हुआ दिखा उन्हें लगा शायद चॉकलेट का कवर है लेकिन जब उन्होंने पास जाकर देखा तो सोने के कई सिक्के उन्हें लगातार मिलते ही गए उसके बाद वो अपनी टीम को लेकर आए और लगभग 2000 गोल्ड कॉइंस लेके गए 1996 में जपैन के समुदर के पास मिले इस शहर के बारे में कोई कुछ भी नहीं जानता था शहर के खंडहर लगभग 5000 साल पुराने हैं और इनमें बड़े मैदान हैं, मंदिर हैं, पिरमिड हैं और ये सब सडकों से जड़े हुए हैं ऐसा माना जा रहा है कि ये शहर पुसिफिक सिविलाइजेशन द्वारा छोड़ा गया हो सकता है, और तो और इसे अटलांटेस से भी जोड़ कर देखा जा रहा है हलंकि अमेरिका और जापैन के समुद्री तटों से कुछ दूरी पर मिले ये 5000 साल पुराने अविशेश किसी अड़्वांस्ट सब्विता को इंडिकेट कर रहे हैं स्कूबर डाइवर्स को डाइविंग करना जितना पसंद होता है, उससे कहीं ज्यादा पसंद होता है उन्हें समुद्र में केवज को एक्स्प्लोर करना हलंकि ये काफी खतरनाग भी हो सकता है, इसलिए अकसर इसे डाइवर्स करने से बचते हैं लेकिन कई बार caves में उन्हें lifetime achievement भी मिल जाती है। ऐसा ही एक cave है Orda Cave। रूस में मौझूद ये cave अब तक की सबसे बड़ी underwater cave है। साथ ही ये दुनिया की सबसे अंधेरे वाली जगा भी है। हलनकि यहां किसी creature का खत्रा नहीं रहता क्योंकि यहां का पानी rocks के कारण हर समय filter होता रहता है। यहां का तापमान 4 degree Celsius रहता है जिसका मतलब है कि केवल export divers ही यहां diving कर सकते हैं। अब अपके सामने इस वीडियो की तीसरी underwater city। समुदर में बहुत सारे शहर डूबे हैं जिनने ढूंडा जाना बाकी है और उन्हें में इसे एक है दिल लायन सटे। हलनकि आपको जयनकर हैरानी होगी कि इस शहर को जानबूच कर डूबाया गया था। इसे चाइना की सरकार ने हाइड्रो इलेक्टरिक बांध बनाने के लिए डुबाया था। इसके डूबने के लगभग 50 साल बाद अब इसे लोगों के लिए खोल दिया गया। वो डाइब करके इसे देख सकते हैं। ये काफी ज्यादा हैरान करने वाला है क्योंकि इतने अच्छे स्ट्रक्चर वाले शहर को एक बांध के लिए डुबाना ज़रूरी नहीं था। अब चाइना की सरकार भी इस बात का अफसोसी कर सकते हैं। शहर से अंडरवाटर म्यूजियम में बदल गए दे लाइन सिटी में लोगों की अच्छी खासी भीड रहती है। समुदर की बैठ चल रही हो और इस क्रीचर को मेंचन न किया जाए ऐसा तो हो ही नहीं सकता। कुछ डाइवर्स समुदर में खजाना ढूणने के लिए डाइविंग करते हैं। 200 किलोग्राम का ये 23 फीट लंबा अनाकॉंडा था। बोव के पूरे क्रू के लिए काफी डराबना था। हलाएं कि हैरानी की बात यह है कि अनाकॉंडा काफी ज्यादा फ्रेंडली था और उसने किसी को नुकसान नहीं पहुँचाया। तो दोस्तें ये थी समद्र में मिली कुछ हैरान कर देने वाली डिस्कावरीज। अब इन में से किस डिस्कावरी ने आपको सबसे ज्यादा हैरान किया। कॉमेंट करके जरूर बताएं।